इस गाइड में हम आपको दिखाएंगे कि MXC Cryptocurrency Exchange पर अपने अकाउंट को टॉप अप कैसे करें, स्मार्ट कॉइन कैसे खरीदें और कैसे इसे अपने वालेट में निकालें. एस्मार्ट कॉइन का उप्योग, इल्टिमा के साथ सभी ट्रांजेक्शन में इंधन के रूप में किया जाता है. स्प्लिट ट्रांजेक्शन करने के लिए आपके वालेट में कम से कम 5500 स्मार्ट होने चाहिए. चरण एक, अपने अकाउंट को टॉप अप करें, एक्सचेंज में लॉग इन करें, वालेट्स, डिपॉजिट सेलेक्ट करें, लिस्ट से उस क्रिप्टोक्रेंसी का चैन करें, जिसे आप एक्सचेंज और वान्चित नेटवर्ग पर भेजना चाहते हैं. इसके बाद click to generate address पर click करें, टॉप अप करने के लिए एक QR कोड दिखाई देगा, साथ ही एक address भी होगा, जिसे आप copy कर सकते हैं, जो भी तरीका आप के लिए सुविधा जनक हो, उसके जरिये इस address पर क्रिप्टोक्रेंसी भेजें, ट्रांजैक्शन के process होने तक जब processing पूरी हो जाएगी, तो आप देखेंगे कि आपके wallet का balance बढ़ गया है, अब आप अपना पहला order दे सकते हैं, चरण 2, smart खरीदना home page पर spot चुने, खुलने वाली window में, search section में, उस cryptocurrency का नाम दर्ज करें, जिसे आप खरीदना चाहते हैं, आए smart खोजे, हमें दिख रहा ह कि smart USDT जोड़ी उपलब्ध है, आप smart को market यानि वर्तमान मूल्य पर खरीद सकते हैं, या वांशित मूल्य पर एक limit order निर्धारित कर सकते हैं, आप एक stop limit order भी set कर सकते हैं, जो आपको एक ही समय में stop price और limit price set करने की अनुमती देता है, ताकि आप अपने trade को निश्पादित करने की लागत को नियंतरित कर सकें, वांशित order प्रकार का चयन करें, वह कीमत चुने जिस पर आप smart खरीदना चाहते हैं, limit order के मामले में, smart की मात्रा चुने जिसे आप खरीदना चाहते हैं, और buy smart बटन पर क्लिक करें, सब तैयार है, आपने MXC exchange पर smart खरीद लिया, अब इ आपको अपना wallet address copy करना होगा, ऐसा करने के लिए smart wallet app खोलें, और अपने smart card पर tap करें, आपको अपना wallet address दिखाई देगा, जिसे आप copy आइकन पर क्लिक करके copy कर सकते हैं, MXC पर वापस लोटें, wallet पर जाएं और withdraw select करें, search bar में smart नाम दर्ज करें, copy किया गया wallet address और वह smart राशी दर्ज करें, जिसे आप भेजना चाहते हैं, भेजने की पुष्टी करें और exchange द्वारा transaction को process करने की प्रतीक्षा करें, जब transaction process हो जाएगा, तो आपको अपने wallet में coins प